Morning students. Today in this video we'll start a new chapter that is chapter 9 decimals. आज हम लोग पढ़ेंगे डेसिमल नंबर के बारे में। Suppose I am taking a number, decimal number six seven two three decimal one five six eight. ठीक है, मैंने एक नंबर लिया है यहाँ पे six seven two three decimal one five six eight. ये क्या है, यहाँ पे डेसिमल पुट किया हुआ है, पॉइंट पुट किया हुआ है, तो इसको हम लोग क्या बोलते हैं, डेसिमल नंबर बोलते हैं। This is decimal number. ठीक है, जो डेसिमल के लेफ्ट साइड जो नंबर होता है, जस्ट लेफ्ट में, ठीक है, this this place is called ones place, this is ones place. ठीक है, वंस के बाद क्या आता है, this is tens, ठीक है, this is hundreds, hundreds के बाद थाउजेंड्स, उसका और बगल में होता है तो टेन थाउजेंड्स, then उसके और बाद होता है तो लैक्स, then ten lakhs, crore, ten crore, ये आगे बढ़ते जाएगा। ठीक है, याद रखिएगा कि डेसिमल के जस्ट लेफ्ट में वंस होता है। ठीक है, ones, tens, hundreds, thousands, ten thousands, lakh, ten lakh, crore, ten crore. ठीक है, अब डेसिमल के हम लोग राइट साइड वाले का बात करेंगे। ठीक है, तो जो डेसिमल के राइट साइड में जो नंबर होता है उसका प्लेस क्या होता है, this is, ये नहीं कि फिर से वन से शुरू हो जाता है। अब क्या होगा, इसका प्ले, इस प्लेस का नाम क्या है, tenths, T E N T H S. ठीक है, यहाँ पे सिर्फ हम लोग क्या लगाते हैं, एस लगाते हैं, यहाँ पे क्या हो जाता है, टी एच एस हो जाता है, टेंथ्स। ठीक है, दोबारा वंस नहीं होता है, वंस सिर्फ एक बार होता है। This is tens and this is tenths. Right side में डेसिमल के जस्ट बगल में क्या होता है, टेंथ्स होता है। This is hundreds, H U N D R E D T H S, hundreds. ठीक है, टी एच एस लग जाता है। ये क्या हो जाएगा, हंड्रेड के बाद फिर थाउजेंड्स आता है, तो थाउजेंड, थाउजेंड लिखकर हम लोग लगा देंगे T H S. This is thousands, this is ten thousands, ten thousand लिखकर टी एच एस लगा देंगे, this is ten thousands. ठीक है, now this was all about place. जो डेसिमल के जस्ट लेफ्ट में होता है वो ones, then tens, hundreds, thousands, ten thousand, lakh, ten lakh. ठीक है, लेकिन डेसिमल के राइट में दोबारा वंस नहीं होता है। This is tenths, then hundreds, thousands, ten thousands. ठीक है, this was all about place. अब हम लोग जाने कि इसका प्लेस वैल्यू क्या होता है।
ये तो प्लेस था। अब हम लोग लिखेंगे प्लेस वैल्यू। प्लेस वैल्यू आप लोग पहले भी पढ़ चुके हो, बिना डेसिमल का पढ़ चुके हो। आज हम लोग डेसिमल का पढ़ेंगे, डेसिमल नंबर का प्लेस वैल्यू, ठीक है। तो ये सिक्स जो है, सिक्स का प्लेस क्या है? थाउजेंड प्लेस पे है, तो सिक्स इंटू थाउजेंड लिखेंगे हम लोग, लिखते हैं। फिर प्लस का साइन देते हैं। सेवन का प्लेस क्या है? हंड्रेड्स है, मतलब seven into hundred. Then again plus two का प्लेस वैल्यू, प्लेस क्या है? टेंस है, मतलब two into ten. Then three कौन से प्लेस पे है? वंस प्लेस पे है, तो थ्री इंटू वन। फिर this is called decimal line. इसको डेसिमल प्लेस जब बात करें तो डेसिमल को हम लोग क्या बोलते हैं? डेसिमल लाइन बोलते हैं। फिर प्लस का साइन देंगे। अब कौन सा नंबर है? वन है, तो वन का प्लेस क्या है? टेंथ्स है, टेंथ्स। जब टेंस की बात करते थे तो यहाँ पे टेन से मल्टीप्लाई करते हैं, ठीक है। लेकिन जब टेंथ्स की बात करें तो टेन से क्या करते हैं हम लोग? डिवाइड करते हैं, ठीक है। ये टेन नीचे आ जाता है, यहाँ पे देखिए टेन से मल्टीप्लाई किए, ठीक है। जब टेंस की बात करें तो ये नीचे आ जाएगा टेंस, टेन, ठीक है। उसके बाद क्या है? फाइव है, तो फाइव का प्लेस क्या है? हंड्रेड्स, तो five by hundred, this is the place value. Then again दो नंबर और है, सिक्स, सिक्स का प्लेस क्या है? थाउजेंड्स, तो क्या हो जाएगा इसका place value? Six by thousand. Again plus, फिर एट का क्या है? टेन थाउजेंड्स, तो eight by ten thousand. So this is the place value of the decimal number. ये प्लेस था, ये है प्लेस वैल्यू, ठीक है। अब हम लोग देखेंगे कि इसको नेमिंग कैसे करते हैं। नेमिंग, तो यहाँ पे देखिए, अगर यहाँ पे डेसिमल नहीं रहता, सिर्फ ऐसे ही सिक्स सेवन टू थ्री रहता तो इसको हम लोग क्या पढ़ते? Six thousand seven hundred twenty three पढ़ते, ठीक है, six thousand seven hundred twenty three पढ़ते। तो यहाँ पे लिखेंगे, नेमिंग करेंगे तो लिख देंगे six thousand seven hundred twenty three, ठीक है। उसके बाद क्या है? डेसिमल है, ये पॉइंट है तो लिखेंगे पॉइंट, पॉइंट का स्पेलिंग भी लिखेंगे P O I N T. Six thousand, six thousand seven hundred twenty three point, point लिख दिए। जब पॉइंट लिखते हैं तो जब डेसिमल का जो, जब डेसिमल के बाद वाला जो नंबर्स होते हैं वो क्या होते हैं? इंडिविजुअली फिर लिखते हैं हम लोग। ये नहीं कि हम लोग लिखेंगे one lakh one thousand five hundred sixty eight, sixty eight, individually लिखेंगे वन फाइव सिक्स एट। जब पॉइंट लिख रहे हैं तो इसको लिखेंगे क्या? ब्रेक करके लिखेंगे, अलग अलग इंडिविजुअली लिखेंगे one five six and eight, ठीक है।
इधर वाले को एक में लिखते हैं six thousand seven hundred twenty three लिख दिया मैंने यहाँ पे six thousand seven hundred twenty three फिर ये पॉइंट है तो पॉइंट लिखा। और इधर जब पॉइंट लिख रहे हैं तो इधर क्या होता है इंडिविजुअली नंबर लिखाता है ये। तो क्या हो जाएगा ये वन फाइव सिक्स एट ठीक है? This was the first method to name the decimal number second method क्या है? ये देखिए। अब हम लोग क्या करेंगे? पॉइंट के जगह पे एंड यूज़ करेंगे। ये six thousand seven hundred twenty three है तो इसको फिर से हम लोग लिखेंगे वही। This was the first method अब हम लोग सेकेंड मेथड जान रहे हैं। तो इसको फिर से लिखेंगे six thousand seven hundred twenty three अब पॉइंट के जगह पे हम लोग क्या यूज़ करेंगे? एंड यूज़ करेंगे। एंड और जब एंड यूज़ करेंगे तो नंबर्स हम लोग इंडिविजुअली नहीं लिखेंगे। नंबर्स क्या हो जाएगा? ये पूरा अब एक में हो जाएगा। तो वन फाइव सिक्स एट को क्या पढ़ते हैं? One thousand five hundred sixty eight. इसको लिखेंगे one thousand five hundred sixty eight. And one more thing, यहाँ पे देखेंगे कि ये जो एट है, एट कौन से प्लेस पर है? टेन थाउजेंड्स प्लेस पे है। जो एट जो है वो लास्ट प्लेस हमारा क्या हो रहा है? टेन थाउजेंड्स हो रहा है। तो यहाँ पे लिख देंगे टेन थाउजेंड्स। अगर ये एंड कर रहा होता थाउजेंड्स प्लेस पे तो यहाँ पे लास्ट में लिख देते थाउजेंड। अगर ये एंड कर, कर रहा होता हंड्रेड प्लेस पे तो यहाँ पे लिख देते हंड्रेड। ठीक है, see the next example also. अगर suppose I am taking number fifteen point seven two, ठीक है, तो इसको नेमिंग करना है दोनों मेथड से। नेमिंग करना है दोनों मेथड से, तो इसको क्या लिखेंगे? This is fifteen, तो will write it over here fifteen. ठीक है, जब पॉइंट लिखते हैं तो नंबर्स को हम लोग क्या करते हैं, अलग अलग इंडिविजुअल इंडिविजुअली लिखते हैं। तो इसको क्या लिखेंगे? सेवन टू सेवन टू। ठीक है, नेक्स्ट मेथड लिखने का, अब हम लोग पॉइंट नहीं यूज़ करेंगे, क्या यूज़ करेंगे? एंड यूज़ करेंगे। तो ये तो फिफ्टीन ही होगा, फिफ्टीन एंड जब एंड यूज़ करते हैं तो इसको पूरा एक में लिखते हैं, तो इसको क्या हो जाएगा ये सेवेंटी टू। ठीक है, और जब एंड में यूज़ करते, जब एंड का यूज़ कर रहे होते हैं तो हम लोग देखते हैं कि कौन से प्लेस पे एंड कर रहा है। तो ये टू का प्लेस क्या है? This is tens, this is hundreds. तो यहाँ पे लिख देंगे सेवेंटी टू हंड्रेड्स। ठीक है, see one more example, naming करना है तो what will write, two hundred sixteen टू हंड्रेड सिक्सटीन फिर पॉइंट है point zero three eight three eight ठीक है? नेक्स्ट मेथड में कैसे नाम करेंगे हम लोग? नेमिंग करेंगे। टू हंड्रेड सिक्सटीन है तो लिखेंगे टू हंड्रेड सिक्सटीन ही। टू हंड्रेड सिक्सटीन अब यूज़ क्या करेंगे पॉइंट की जगह पे? एंड यूज़ करेंगे, ठीक है? तो पॉइंट की जगह पे एंड यूज़ किए। अब ये क्या हो, जब एंड यूज़ करेंगे तो ये पूरा एक में हो जाता है। तो इसको हम लोग क्या लिखेंगे? थ्री एट है सिर्फ़ तो लिखेंगे थर्टी थर्टी एट, ठीक है? और ये एट कौन से प्लेस पे एंड कर रहा है? This is tens this is hundreds this is thousands तो यहाँ पे थर्टी एट के बगल में क्या लिख देंगे? थाउजेंड्स टी एच एस ठीक है? याद रखिए, जब भी पॉइंट लिखेंगे पॉइंट लिखेंगे तो यहाँ पे नंबर इंडिविजुअली बढ़ जाएगा zero three eight zero three eight. लेकिन जब एंड का यूज़ करेंगे पॉइंट के जगह पे तो इधर वाला जो नंबर है डेसिमल के राइट साइड में जो नंबर है, वो पूरा एक में हो जाएगा और ये लास्ट प्लेस पे जहाँ पे एंड कर रहा है नंबर, वो प्लेस हम लोग लिख देते हैं। जैसे यहाँ पे एट जो है वो थाउजेंड्स प्लेस पे एंड कर रहा है तो यहाँ पे लिख दिए थाउजेंड्स, ठीक है? Now we will read converting fraction into decimal. कोई भी फ्रैक्शन दिया हुआ है तो उसे हम डेसिमल में कैसे कन्वर्ट करते हैं? सपोज़ द क्वेश्चन is दिया हुआ है एट बाई टेन, ठीक है? This is fraction. इस फ्रैक्शन को हमें कन्वर्ट करना है डेसिमल में, तो बिना डिवाइड किए उसको डेसिमल में कर सकते हैं। देखिए यहाँ पे एक ज़ीरो है, डिनोमिनेटर में एक ज़ीरो है, तो न्यूमरेटर में क्या करें कि राइट साइड से, ठीक है, राइट साइड से जाकर अगर एक ज़ीरो है तो एक नंबर के बाद डेसिमल, ठीक है, अगर दो ज़ीरो रहता तो राइट साइड से ही दो नंबर के बाद डेसिमल, अगर तीन ज़ीरो रहता तो राइट साइड से ही क्या करेंगे, तीन नंबर के बाद डेसिमल। तो यहाँ पे देखिए एक ज़ीरो है, मतलब एक राइट साइड से एक नंबर के बाद डेसिमल हो जाएगा, मतलब यहाँ क्या हो जाएगा, एट के बाद डेसिमल, ठीक है। और डेसिमल का है कुछ नहीं रहता तो क्या लगाते थे, ज़ीरो लगा देते हैं। यहाँ देखिए फिर से समझिए, यहाँ पे एक ज़ीरो है तो राइट साइड से एक नंबर के बाद डेसिमल पुट कर देते हैं। तो ये एट है, एट के जस्ट बाद क्या करेंगे, डेसिमल पुट कर देंगे, और डेसिमल के पहले अगर कोई नंबर नहीं रहता तो यहाँ पे ज़ीरो लगा देते हैं, ठीक है। और ये जो टेन है वो हट जाता है, तो क्या बन गया ये eight by ten fraction, zero point eight. See the next, अगर क्वेश्चन है फिफ्टी सिक्स बाई हंड्रेड, ठीक है, तो यहाँ पे दो ज़ीरो है, मतलब राइट साइड से दो नंबर के बाद डेसिमल।
टीवी बंद कर देना तो।
दो ज़ीरो है मतलब राइट से दो नंबर के बाद डेसिमल, एक नंबर, दिस is दूसरा नंबर और दो नंबर के बाद डेसिमल। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा? पॉइंट फाइव सिक्स। पॉइंट क्या कुछ नहीं है तो क्या लगा देते हैं? ज़ीरो लगा देते हैं। सीधा थर्ड एग्जाम्पल, अगर दिया हुआ है एट बाई हंड्रेड, यहाँ पे एट बाई टेन था, अब मैंने लिया यहाँ पे एट बाई हंड्रेड लिया है, तो दो ज़ीरो है मतलब दो नंबर के बाद राइट से दो नंबर के बाद डेसिमल, लेकिन यहाँ पे क्या है, सिर्फ एक ही नंबर है, तो इसको दो नंबर कैसे बनाया जाए? तो हम लोग इसमें ज़ीरो ऐड करते हैं। तो ज़ीरो हम लोग राइट साइड में नहीं ऐड करेंगे क्योंकि ये एट है, इसलिए क्या करेंगे, लेफ्ट साइड में ज़ीरो ऐड करेंगे। अब ये दो नंबर बन गया, फर्स्ट नंबर, सेकंड नंबर, और तब डेसिमल पुट कर देंगे। अब हो गया दो नंबर के बाद डेसिमल। यहाँ पे सिर्फ एक नंबर हो रहा था तो इसको दो नंबर कैसे बनाया जाए, तो हम लोग क्या करेंगे, बगल में ज़ीरो पुट कर देंगे और फिर डेसिमल पुट कर देंगे। तो हो गया क्या, ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो एट। सीधा नेक्स्ट, अगर है फिफ्टी सिक्स बाई और we can take sixty five by thousand, sixty five by thousand, यहाँ पे तीन ज़ीरो है मतलब तीन नंबर के बाद डेसिमल, लेकिन यहाँ पे तो सिर्फ दो ही नंबर है हमारे पास, तो इसको तीन नंबर कैसे बनाया जाए, ज़ीरो ऐड करेंगे। तो क्या करेंगे, लेफ्ट में ज़ीरो ऐड किए और डेसिमल पुट कर दिए, हो गया हमारा तीन नंबर के बाद डेसिमल, राइट साइड से तीन नंबर के बाद डेसिमल। और यहाँ पे जब डेसिमल के पहले कुछ नहीं रहता है तो ज़ीरो लगा देते हैं। See few more examples. Suppose we have to convert five two by hundred, five two by hundred into decimal, ठीक है, ये मिक्स फ्रैक्शन को डेसिमल में कन्वर्ट करना है। तो इसमें हम क्या करेंगे पहले कि यहाँ पे देखिए, यहाँ पे फाइव है तो फाइव में डेसिमल पुट करके यहाँ पे दो ज़ीरो है तो डेसिमल पुट करके दो ज़ीरो लगा देंगे, ठीक है। फाइव है यहाँ पे तो फाइव लिखे, यहाँ पे दो ज़ीरो था तो डेसिमल पुट करके दो ज़ीरो लगा दिए, ठीक है। अब क्या करेंगे, इस पोर्शन को हम लोग कन्वर्ट करेंगे डेसिमल में, तो टू बाई हंड्रेड को क्या लिख सकते हैं, और फिर क्या करेंगे कि इसको ऐड कर देंगे उसके साथ। तो टू बाई हंड्रेड को क्या लिख सकते हैं डेसिमल में, टू, टू बाई हंड्रेड है मतलब यहाँ पे दो डेसिमल, दो ज़ीरो है मतलब दो नंबर के बाद डेसिमल, तो क्या हो जाएगा zero point zero two, five point zero zero और ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो टू ऐड करेंगे तो कितना हो जाएगा, this will be five point zero two, ठीक है। फिर से समझिए, फाइव, फाइव लिखे, डेसिमल देखकर दो ज़ीरो, डेसिमल लगा के दो ज़ीरो पुट कर दिए, क्योंकि यहाँ पे दो ज़ीरो था इसलिए दो ज़ीरो पुट कर दिए। अब टू बाई हंड्रेड को कन्वर्ट किए तो आया क्या, ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो टू, और फिर इन दोनों को क्या किए, ऐड कर दिए। See more example, seventy one by seventy one five by thousand, Seventy one five by thousand, तो ये सेवेंटी वन है तो सेवेंटी वन लिखे, डेसिमल पुट किए, यहाँ पे तीन ज़ीरो तो डेसिमल लगा के तीन ज़ीरो लिख दिए, ठीक है। और फिर फाइव बाई थाउजेंड को कन्वर्ट किए तो यहाँ पे तीन ज़ीरो मतलब तीन नंबर के बाद डेसिमल, तो ज़ीरो ज़ीरो फाइव लिखे, ये डेसिमल। अब क्या करेंगे, सभी को ऐड कर देंगे, कितना बन जाएगा, seventy one point zero zero five, ठीक है। Now will see converting decimal into fraction. Opposite of this, converting decimal into fraction. Suppose the first question is, we have to convert 0.25 into fraction. तो यहाँ पे नंबर क्या है हमारा, 25, तो 25 लिख दिए। यहाँ पे कितने नंबर के बाद डेसिमल है, एक नंबर, दो नंबर, मतलब दो नंबर के बाद डेसिमल है, मतलब नीचे कितना जीरो है, टू जीरो है और वन लिख दिए, मतलब ये twenty, zero point two five is equals to twenty five by hundred. See next, अगर क्वेश्चन है zero point zero three seven, zero point zero three seven, तो यहाँ पे नंबर क्या है हमारा, थर्टी सेवन है। यहाँ पे कितने नंबर के बाद डेसिमल है, एक दो तीन, मतलब तीन नंबर का डेसिमल है, मतलब नीचे कितना जीरो है, तीन जीरो है, और ये thousand, thirty seven by thousand. See the next, suppose the question is one point zero five, one point zero five, तो ये जो इधर डेसिमल के राइट वाला नंबर है उसको हम लोग यहाँ लिखेंगे, ठीक है। ये फाइव यहाँ है तो ये फाइव ऊपर, और फिर डिनोमिनेटर में कितना हो जाएगा, कितना नंबर के बाद डेसिमल है, दो नंबर के बाद डेसिमल है, मतलब दो जीरो नीचे और ये one, that is one point zero five क्या बन जाएगा, one five by hundred. Students, I hope that you have understood this decimal, naming of decimal, expanded form of decimal, converting fraction into decimal, converting decimal into fraction. That's all for today. Thank you.